हेलो स्टूडेंट्स, जिस भी स्टूडेंट्स का एडमिशन एमकॉम या PG Diploma में दो दिन पहले हो गया था, उन सभी को जो है फ़ीस पेमेंट का जो ऑप्शन है वो भेज दिया गया है। आपको एक टेक्स्ट मैसेज आया होगा। टेक्स्ट मैसेज के अंदर आपको एक यूज़र नेम और पासवर्ड दिया गया होगा। यूज़र नेम 8024 से स्टार्टिंग होगा और नीचे पासवर्ड दिया गया होगा और पासवर्ड के नीचे एक लिंक दिया होगा। लिंक पर आप क्लिक करोगे वैसे ही वहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डालने का आएगा। और अगर लिंक ओपन नहीं हो रही है तो उसका एक दूसरा भी प्रोसीजर है। सबसे पहले आपको क्रोम ओपन करना है, उसके बाद आपको msubaroda.ac.in search करना है। उसके बाद आपको फर्स्ट वाली जो साइट है उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे ऑरेंज कलर में एडमिशन्स लिख कर आएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको लॉग इन टू अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। जैसे लॉगिन पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको आपका जो ऊपर डिपार्टमेंट है वो डिपार्टमेंट दिखाई देगा आपको। उसको आपको ध्यान से देखना है प्रोग्राम नेम को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ब्रांच नेम लिखा होगा कॉमर्स एंड बिजनेस मैनेजमेंट, मतलब ये हो गया आपका डिपार्टमेंट। जिसका पीजी होगा उसके अंदर प्रोग्राम के अंदर पोस्ट ग्रेजुएट इन डिप्लोमा लिखा होगा और आपका ब्रांच मतलब जिस भी डिपार्टमेंट में आपने एडमिशन लिया है उसका ब्रांच नेम यहाँ पे नीचे लिखा होगा। आपको ध्यान रखना है, आपने आपको जिस भी ब्रांच में एडमिशन मिला है आपको उसी को ओपन करना है। मतलब जैसे कि यहाँ पे नीचे क्लिक कर रहा हूँ मैं तो यहाँ पे कॉर्पोरेटिव मैनेजमेंट और रूरल स्टडीज़ ऐसा लिखा है। मतलब इस लड़के ने दो डिपार्टमेंट सिलेक्ट किए थे जीकास के अंदर, इसलिए इसके अंदर दो ऑप्शन आ रहे हैं। वैसे ही आपने भी जिस जितने डिपार्टमेंट सिलेक्ट किए होंगे उतने ऑप्शन दिखाई देंगे, पर आपको वही ओपन करना है जिसके अंदर आपको एडमिशन मिला है। जिस डिपार्टमेंट में आपको एडमिशन मिला है आपको बस वही उसके ऊपर ही क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे पे एडमिशन फ़ी का आपको ऑप्शन दिखेगा, दिखाई देगा फर्स्ट नंबर पर। जैसे उसके ऊपर आप क्लिक करोगे आपके ऊपर एक ओटीपी जाएगा। उसके बाद आपको ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे इसके ऊपर टिक करना है। जैसे ही टिक करोगे आपको वेरीफाई ओटीपी पर टिक करना है। वेरीफाई करने के बाद आपको जो Fees Payment का जो नीचे है वो दिखाई दे जाएगा। उसके बाद आपको credit card, debit card, net banking, UPI, आप सारे ऑप्शन से फ़ीस पेमेंट कर सकते हो। अगर किसी स्टूडेंट को फ़ीस पेमेंट का ऑप्शन नहीं आया है तो वो फैकल्टी पर जाकर, फैकल्टी ऑफ कॉमर्स एमकॉम के ऊपर जाकर वो वहाँ पे बोल सकता है कि ये नहीं आया है, आपको साथ में आपका जीकास का फॉर्म लेकर जाना है। फ़ीस पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो 29 जून रखी गई है। 29 जून से पहले आपको फ़ीस पेमेंट करना है। अगर आपने फ़ीस पेमेंट नहीं किया तो आपका सीट कैंसिल हो जाएगा, उसको आपको ध्यान रखना है। Thank you.